नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। 12 अगस्त सोमवार को कैसा रहेगा Rajasthan के सभी जिलों का मौसम, इसकी फटाफट आपको जानकारी दे देते हैं। इससे पहले आपको बता दें, पिछले 24 घंटों के दौरान अधिकतर Rajasthan के जिलों में बारिश का दौर थम चुका है, लेकिन मौसम विभाग के वैज्ञानिकों ने बताया है कि 13 तारीख की रात को मानसून एक बार फिर करवट लेगा और लगभग Rajasthan को फिर से भिगोएगा। मौसम विभाग का कहना है कि पाकिस्तान के ऊपर कम वायुदाब का क्षेत्र बना हुआ है, इसका असर 13 अगस्त के बाद Rajasthan में दिखाई देगा। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी Rajasthan और उत्तरी Rajasthan में 13 तारीख के बाद सबसे ज़्यादा बारिश होगी। आज 12 अगस्त सोमवार के मौसम की बात करें तो Rajasthan के आसमान में काले बादल तो छाए रहेंगे, लेकिन बारिश की संभावना काफ़ी कम है। आपको बता दें, Rajasthan ही नहीं बल्कि दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में मानसून आज सुस्त पड़ गया है। हालांकि Rajasthan के पश्चिमी और दक्षिणी भागों में कुछ स्थानों पर हल्की फुहारें हो सकती है। मौसम विभाग का कहना है कि अभी पाकिस्तान के ऊपर भारी बारिश हो रही है, इसका असर आने वाले दिनों में अब Rajasthan में भी पड़ेगा। यानी कि 13 अगस्त से लेके 18 अगस्त तक मानसून Rajasthan में फिर सक्रिय हो जाएगा। आज Rajasthan के अधिकतर जिलों में मौसम शुष्क ही बना रहेगा, बारिश की कमी देखने को मिलेगी। Rajasthan समेत पूरे देश विदेश की खबरें सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।